InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल चैनल इन खबर। मैं हूं राजन नाथ और ICC World Cup 2019 की गतिविधियां शुरू हो चुकी है। जी हां, पहले न्यूजीलैंड, फिर ऑस्ट्रेलिया, फिर इंडिया और अब जाकर बांग्लादेश ने अपने स्क्वाड की अनाउंसमेंट कर दी है। जी हां, 15 लोगों का स्क्वाड जो कि Mashrafe Mortaza अपना अगुवाई करेंगे इस स्क्वाड की। तो स्क्वाड कुछ इस तरह से है। Mashrafe Mortaza कप्तान है, फिर उसके बाद तमीम इकबाल हैं, लिटन दास को एक दूसरे विकेट कीपर के लिए ऑप्शन रखा गया है, सौम्या सरकार, मुशफ़िकर रहीम, महमदुल्लाह, Shakib Al Hasan एक ऑलराउंडर, मोहम्मद मिथुन, शबीर रहमान, मोसाद्देक हुसैन, मोहम्मद सैफुद्दीन, मेहदी हसन, रुबेल हसन, मुस्तफ़िजुर रहमान और अबू जायद। जी हाँ, ये पंद्रह लोगों का स्क्वाड बांग्लादेश ने अनाउंस किया है जो कि World Cup में इंग्लैंड और वेल्स में बांग्लादेश को रिप्रेजेंट करेगा। अगर इस स्क्वाड की तरफ जाएं तो इसमें एक कुछ इम्पैक्ट्स प्लेयर हैं जो कि बांग्लादेश के लिए एक एक्स फैक्टर साबित हो सकते हैं। जी हाँ, एक मुस्तफ़िजुर रहमान लेफ्ट हैंड बॉलर हैं और बांग्लादेश के लिए काफ़ी अच्छा क्रिकेट खेल चुके हैं और काफ़ी इंप्रेस भी किया है। उसके साथ साथ ऑलराउंडर Shakib Al Hasan जो कि बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं और मिडिल ऑर्डर में काफ़ी अच्छा प्रभावित करते हैं। साथ साथ महमदुल्लाह हैं जो कि अगर मिडिल ऑर्डर को संभालने की बात आए तो काफ़ी अच्छे से अपना प्रेशर कंज्यूम करते हैं। मुशफ़िकुर रहीम विकेट कीपर हैं, छोटी हाइट के कद के बल्लेबाज हैं, तो बाउंसर्स को काफ़ी अच्छा पड़ते हैं और क्योंकि इंग्लैंड में मैच होने जा रहा है तो वहाँ के जो ट्रैक हैं वो काफ़ी तेज़ गेंदबाजों को असिस्ट करते हैं, जिसके खिलाफ के मुशफ़िकुर रहीम एक एक्स फैक्टर साबित हो सकते हैं। तो अगर इनसे पहले की बात करें तो न्यूजीलैंड ने अपना स्क्वाड अनाउंस किया था जो कि बहुत टक्कर देने वाला स्क्वाड दिख रहा है, लेकिन सबसे टक्कर देने वाले अभी तक के स्क्वाड देखे जाएं तो एक ऑस्ट्रेलिया का स्क्वाड है जिसमें कि काफ़ी टफ कॉल लिए गए, लेकिन उसके बाद मोस्ट अवेटेड इंडिया का स्क्वाड था जिसका कि अभी हाल ही में अनाउंसमेंट हुआ है जो कि काफ़ी अच्छा दिख रहा है। लेकिन बांग्लादेश ने जो स्क्वाड अनाउंस किया है वो बांग्लादेश हमेशा से एक्स फैक्टर की टीम रही है, तो कुछ भी हो सकता है। बांग्लादेश की टीम ऐसी टीम है कि कभी भी पॉइंट्स टेबल में, ग्रुप टेबल में अभी भी अपनी पोजीशन चेंज कर सकती है या फिर दूसरी टीम की पोजीशन को चेंज करने पर मजबूर कर सकती है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट के जरिए अपनी बात बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।